बैस दाबोदिन खान और आप देखने हैं प्रहार टाइम्स मुम्रा में आज टोरेंट पावर के तरफ से इफ्तार दावत डायमेंड हॉल में रखे गई थी इस दावते इफ्तार में मुम्रा शहर के राजनेतिक पाटी और आम जनता के साथ पुलिस भी शामिल हुई थी इफ्तार दावत का मकसद था कि हिंदुस्तान में सभी एक दूसरे से मिलजूल कर भाईचारे के साथ रहे चाहे वो कोई भी धर्म का मानने वाला हो उसे अपने धर्म अनुसार जेने का अधिकार है टोरेंट पावर के पियारो चेतन बदियानी ने बताया कि इफ्तार की दावत में बड़ी संख्या में मुम्रा शहर के लोग शामिल हुए हैं यह बहुत अच्छा लगा जो इतनी संख्या में लोग दावत में शामिल हैं मुम्रा के लोग हमेशा एक्ता कायम रखते हैं इफ्तार दावत में शामिल एसीपी बैंकट आंधले और टोरेंट पावर के पियारो चेतन बदियानी और यूनुस शेख ने इफ्तार दावत की बात क्या कुछ मेडिया से बास्चित करते हुए कहा है आपको सुनाते है मैंना में सबको ऐसा लगेंगे तो और बाइचारा बढ़ेगा जो हो रहा है वा अच्छा हो रहा है और सबको इसका फुसी है माशाला बहुत अच्छा इन्होंने एक स्टार्ट किया है मुझे लगता है कि यह इफ्तियार पार्टी बिले दो साल पहले होनी चाहिए थी मगर लॉक्डाउन की वज़े से यह लोग शायद नहीं कर पाए और अभी इन्होंने किया है और बहुत अच्छा इंतिजाम है एक मुंतजिम तरीके से जो है हाईजेनिक तरीके से जो इन्होंने इफ्तियार पार्टी को पूरा और्गनाइज किया है तो आई रियली अप्रिशियेट चॉरेंट कमपणी कि इस तरीके के इवेंट हो रहे है जिसमें ना सिर्फ इनका और पॉब्लिक का एक मेल हो रहा है हिंदु मुस्लिम गंगा जमना हमारे तेवार इस तरीके से जो यह मना रहे है इस तरीके से एक अपना पन यह हमारे लिए उसका सबूत दे रहे हैं तो आपने ताइम निकाल के आज के इवतार में अटेंडनेंस दिया आज का इवतार सब के मेल जोल के लिए एक हमारे तरफ से प्लाटफॉर्म था कि इसी बहाने हम सबसे मिल जोल के एक प्लाटफॉर्म पर बात करके एक अच्छा सा और्गनाईज इवेंट कर सके यहां पर सारे लोग इफ्तार पर आएं हमारे साथ रोजे के इफ्तार में शामिल हुए मैं सबका शुक्रियादा करता हूं कंपनी के तरफ से और आगे भी इसी तरीके के प्रोग्राम कंपनी से हमारे होते रहेंगे